तो इसके उपलब भी मन्य मुख्मंत्री भी को मिली बिजली का जो सुधार हुआ उप्ये वन का देन है और मनमों पादी ने यहां काम किया इस यात्रा में अप्सरों पर लगा में खंड से लेकर के सचिवाले तक भरष्टाचार में दुबा हुआ है लिखले तो समधाने के लिए हैं लिखले तो समधान के लिए हैं कितना समधान करते हैं तो समय बताएगा अभी तक 17 सालों में समधान नहीं हुआ, विहार वो जितना विकास होना चाहिए वो नहीं हुआ, हम लोग भी इसके जिमवार हैं, रगमांस बावु ने विहार को क्या नहीं किया, गाउं गाउं में सनक बनाया, जिसकी उपलग धी मन्निय मुख मत्रीजी को मिली, विहार में विजली का जो सुधार हुआ, उयूपीय वन का देन है, और मन्मोहंसी ने यहां काम किया, जिसके चलते विहार में विजली का अपूर्ती सही हुआ, और मुकमंत्री जी लगे हैं, मुकमंत्री जी से आपके माध्यम से हम कहेंगे कि इस यात्रा में अप्सरों पर लगाम लगाएंगे प्रखंड से लेकर कि सचिवाले तक भरष्टाचार में दुबा हुआ है और कहीं किसान का धान नहीं खरीदा जा रहा है यूरिया नहीं मिल रहा है और आप समधाने अत्रापनिक लिए इस समधान के लिए इन सब चीजों पर आपको ध्यान देना होगा बहुत उमीद है आपसे तो आपको इनके तरफ भी ध्यान देना होगा किसानों की स्तिति आज क्या है। कि सोरा सरु पे क्युंटल ढ Their pueden रहा है कि सान तो बहुत दुखी है शाल खरीक मिल रहा है उस पर believing in के तरफ भिझ्यान देना होगा कि सानों के सित्य हाज क्या है सोरा सोर प् apoyo दान विक रहा है उसका लागत भी नहीं मिल रहा है इसी कि सान तो भोब दुकि है खाद भलेक मिल रहा है उस पर लगाम लगाने क्यों सकता है कि कंद्र के साथ जब थे तो अभी जो इस्थिती है खाद नेपाल में जा रहा है और लेकिन एक सवाल यह है कि सरकार कहें है तो बहुत बढ़ाई के पातर है कि सानों की आर्थिक किस्थिती कितना करना गरीबी में आज बिहार में सबसे अगर गरीब कोई है मजदूर से गरीब कोई है तो किसान है और किसान की और सरकार का कोई ध्यान ले हम से मुखमांद्री जी से हाथ द्यूर करके निवेदन करेंगे कि किसानों की नियुक्त संध्धान आơi किसानों का समधान करें थे पनान नाम जी एक विदाईग्यी एक पाउंगे कि अधि कर दो